नॉन फ्राइट सुजी कॉन चीज बॉम रेसिपी ये खास मेरे वेजिटरियन सब्सक्राइबर्स के लिए एक रेसिपी तो बनती है या ना आलू वाइल करने का टेंशन और ना ही इंतिजार क्यों ये बन चाता है स्रीफ और स्रीफ 20 से 25 मिनिट में ऐसा नहीं कि ये वेज है तो तेस्टी नहीं जी हाँ ये बहुत ही टेस्टी रडी होते है और वो भी कम ऑईल में ना लेंस गेट स्टार्ट सबसे पहले हम इंग्रीडियंग देख लेंगे एक बोल कॉन लिया है आदिय प्यास एक गाज़र को मने कद्दु कश कर लिया है थोड़ी सी फ्रेंच बीन्स तीन हरी मिल्ची चार लसन और थोड़ी सी कॉतमिर अब हम कोन हरी मिल्ची लसन और को चॉप कर लेंगे आच कर सकते हैं लेकिन चॉप करना है अब जयादा बारिक नहीं करना है हमने चॉपर में सभी को एक सार डाल दिया और इस तरीके से कर लिए ना जयादा बारिक ना मोटा कोसट टाइप रखेगे अब हम एक बोल में टांसफर कर देंगे जिसमें हमें बनाना है यह ग्रेट किया ये भी एट कर देगे वन बोल रोस्टेड सुजी है ये एक बोल पुरी चले जाएगी इसके अंदर जितना कौन है उतनी ही जाएगी सुजी ताक एक बाइंडिंग बने अब मसाले डाल देंगे वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून ब्लाक पेपर पाउडर, वन टीस्पून जीरा पाउडर, वन टीस्पून ओरिगानो, वन टीस्पून टर्मरिक पाउडर उसको अच्छे से मिक्स कर लेगे पकड़ पकड़ के mix करेंगे इसमें पानी नहीं जाएंगा तो कौन अपना पानी आसानी से छोड़ देगा तो पकड़ पकड़ के हम ऐसा mix कर लेगे बनाते वक्त ऐसा लगता है कि यह नहीं बन पाएंगा अगर आपको असल लगता है कि यह नहीं बन पारा है आपसे तो आप उसमें 2 टेबल स्पून चने काता डाल दीजिए बेसन डाल देना तू या थी टेबल स्पून बेसन डाल देना देखिए इस तरीके सहराना चाहिए 10 मिट हम रेस्ट करेंगे तो यह अपने आप सेट हो जाता है 10 मिट के लिए हम ऐसी छोड़ देंगे तो अपने आप सेट हो जाएगा पानी अपने आप कौन का छूट जाएगा 10 मिट बाद हम इसको बॉल बना लेंगे अगर आपका नहीं बने तो आप टूटेबर इस्पन बेसन डालना मुझे जरुद नहीं पड़ीती मैंने अब इसके अंदर चीज रखा बीच में पर फ्लैर कबाब जीसा बनाएंगे अब चीज अंदर रखेंगे और इसके बार राउंड शेप का बना लेंगे चीज मेंने यहां पर स्लाइस लिया है उसको फोल्ड करके डाल दिया है हाफ आप चाहिते छोटे बॉल्स भी थोड़े बना सकते हो बीच में चीज रखेंगे सेंटर में उसके बार सब को क्लोस कर देगे हाँ अच्छे से बन करना है वना फ्राय करते है वक्त चीज बहां निकल जाता है तो इस बात का ध्यान रखें इसलिए कम डाले चीज इसी तरह हम सारे बॉल्स बना लेंगे यह बहुत कुईक बन जाता है सिफ 20 या 25 मेट लगता है इसको वस पर भी जाता है यह देखी रैडी हो गया है सुझी कॉन चीज बाल रैडी हो गए है पे बन के अब हम इसको 20 मेट के Psalmi सेट करने के लिए रख देंगे जब आपको सब लगए क्या आप से फ्राय होने में तूट सकते तो आप फ्रीजer में सेट होने के लिए रख दे या फिर air fryer हो तो बहुत best है 180 degree पे हम 10 मिट के लिए balls को रख देगे air fryer में तो बिना oil के fry हो जाएगे ये वो भी crispy ready बनके हो जाएगे 10 से 15 मिट हम air fryer में रख देगे या फिर अपन पैन या फिर ये पैन बिच बिच में हम side change कर देंगे सब कलर लगे ये वीडियो में कम आ रहा हो बड़ ये crispy ready हो गड़े जैसे में को feel हुआ कि ये हो गए है ready तो हम इसे change कर देंगे sides आपको असर लगे कि आपसे नहीं बन रहे तूट सकते तो आप उसको fry करने से पहरे बीच मिट के लिए set करने के लिए रख दें फ्रीजर में और बनाते वक्त आपको doubt लगे कि ये नहीं बन पा रहा या कौन ने ज़्यादा पानी छोड़ दिया तो आप 2 टेबल स्पून चोने काटा डाल सकते हो देखे हमारे ये ready हो गए ऐसे red color के ready होने चाहिए बहुत ही crispy ready होने चाहिए ये बहुत ही quick बन जाते है सिफ 20-25 मिट में सब कुछ ready हो जाता है ये देखे अब हम खोल के दिखाते है आप चीज अपने पसंद की कोई भी ले सकते है पीजा चीज भी ले सकते है इसे लुक अच्छा आता है बढ़ टेस अमुल में जादा अच्छा आता है ये देखे हमारे चीज कितने अच्छे से melt हो गई है कितना tempting लग रहा है ये के मिलते है एक नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो में नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बैल आइकन पर प्रेस कर दीजिए बाइ बाइ